हेलो दोस्तों उमीद है आप अच्छे से होंगे आज की इस वीडियो में हम बिटकोइन और क्रिप्टो कंसी को ले के कुछ लेटस्ट न्यूज है मार्किट में उनको डिसकस करेंगे इसके बाद बिटीसे का प्राइस अनेलसिस करेंगे और वीडियो के लास्ट पे हम ओड को उसकी तरफ जाते हैं बिटकोइन प्राइस डिडिनोट क्रेश सिक्स्टी परसंट डिव टू क्रोना वाइरस सेस बाइनस सीओ एक या दो मिनिट में मैं यह न्यूज कवर करता हूं और उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि यह जो डंप आया है क्या आपको भी लगता है ह इसके पीछे और भी वह सारे फेक्टर्स हैं जिसको मैं वीडियो में डिसकस करूंगा जिनको जानने के बाद आपको मार्केट की समझ भी आएगी आपको बाइंग एंड सेलिंग और होल्ड करने के लिए जो आप ट्रेडिंग डिसीजिएं लेते हो उनमें भी असानी होग चैंग पैंग जाओ नौन एज सीजेट इन क्रिप्टो करेंसी सर्कल्स आर्गिवड एट क्रोना वाइरस है शौन देर वर्ल्स एकोनमी इस वार चू वीग एक्सेक्टली इनका भी मानना है जो सी ओफ बानेंस है के यह जो डंप आया है यह जस्ट क्रोना वाइरस की से ही अगर बर्ड की कॉनमी हिल जाती है तो तो दैस क्लियरली साइन के वर्स की कॉनमी भी बहुत ज्यादा वीक है उनसको स्टेबल होने की जरूत है आस्ट वेदर ही फैट कंडिशन दिस यह वर्ट दिफरंट फ्रॉम दा गलोबल फानेंशल क्राइस अफ टू थूज वास नौट पैंडिमिक पॉसिं ग्लोबल एकोनमी बट आइब देखा क्रोना वारेस इस जटेगर नोट दारूट को जो एकोनमी शुट बीस ट्रॉंगर अट लीस था श्रॉंग इन अफ शॉख्स 2 फूजन संब्समें देखा है लोग जो है अनलिस्ट है वो तू तूजं में यह इस तरह की जो डिसीज जिसको पैंडिमिक डिसीजिस कहा जाता है जैसे क्रोना वारेस आया इसकी वज़ा से फैनेशल क्राइस नहीं आया था वो एक डिफरेंट मैंटर थे अगर आप 2008 में सर्च करो तो वह पैंडिमिक डिसीज की वज़ा से जो के आज कल माना जा है कि यह क्रोना वाइरस के वज़े से सारे मार्केट्स डंप है 2008 में बिल्कुल डिफरेंट सीन था तो इसको हम कंपेर नहीं कर सकते हैं 2008 के साथ ठीक है जाव वास पिकिंग एज बिटकोई वाज इंकरी इंकरी इंकरीजिंग डिकप्लिंग फ्रम जा मिजरी फेसिंग ट्र यह जो कोईन टालीग्राप के ऊपर यह निव्स आई थी आप इसको कोईन टालीग्राप पूरा पढ़ सकते हैं लेकिन आपको मैं सिंपली बता देता हूं कि जो कि इस आर्टिकल में भी नहीं है जो मैंने रिसर्च किया कि यह जो डंप आया करोना वायरस के वज़े से 100% डंप नहीं है क्योंकि बीटीसी का अगर मैं सफिस्पिक बात करूं बिटकोइन को अगर मैं लूँ तो हैलविंग अभी 58 अवे है ठीक है जब से करोना वायरस का चक्क चल रहे तीन मन समझ लें के हैलविंग में पढ़े थे एक मन से ज्यादा यह जो न्यूज है यह सरकल म करने वाले कों थे जो मैंने की है माइब रॉंग यह जो माइनर्स हैं डेफिनेटली यह इन्होंने शोर्ट सेलिंग स्टार्ट की जिसकी वज़ए से बीटीसी डंप हुआ और दुनिया की जो तवज्जो है वह आजकर लगी है क्रोना वायरस की तरफ और यह जो अक्सेंज की बारे में बतारों कि आजकर यह मुझे लग रहा है और ऐसा हुआ है और ज्यादा तर पॉसिबिलिटीज भी यहीं है कि रिवोर्ड जो है वह हाफ रह जाएगा है हैल्विंग के बाद और जो वीक माइनर्स हैं डेफिनिटली उन्होंने शोर्ट सेलिंग की कि चलें हम इ नीचे दखेला और अपना प्रॉफिट कम आया ठीक है आई से दो मंत पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कहा था कि कोई भी नियूज ऐसी मार्किट में लेकर आई जाती है जब कोई भी स्टॉक हो या क्रिप्टोकरंसी हो या कोई भी ऐसी जिसकी प्रा पहरा लिया जाता है प्राइस का डाउन करने में तब 10,000 के करीम विटकून की प्राइस थी और फ्लक्ट्ट हो रही थी 8500 से लेकर 10,000 के दर्मयान में मैंने आपको टेलीग्राम पे भी कहा था कि प्राइस जो है वो डंप हुआ करते हैं तो हैल्विंग से पहले मैं बड़ पर प्राइस और बेटीसी जो हैं उनमें बहुत साथ एक बुल्ट रैप भी है और बहुत साथ बेरिश रैप भी बूल्ट रैप क्या होता है उसका डिस्क्रिप्ट्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल देता हूँ उसकर मैं विडियो बना चुका में सिंपल तो यह तीन मिनिनट लॉइडिया आप समझ लें कि यह होता कै अब यह ट्रैप मैनी प्रेटर्स की तरफ से किया जाता है सेट किया जाता है ताकि आपके फंड को स्टील किया जा सकते इस टील ही मैं बोलूंगा डेफिनिटली और आप जो वीक हैंड की तरह एक्ट करते और अ अब भला और ऐसा नहों कि एक सिंपल क्रेश की वजह से आप इंट्रैप में फसके अपने पैसे गवा बैटो कल मैंने का था कि यह एक बूल ट्रैप मुझे लग रहा है अब देखिए बीटीसी की जो प्राइस है वो कल एकदम से पंप हुई वन थाजन डॉलर और मोर देन सेवन थाजन डॉलर के करीब गई और वहां से एक दम से एक दो तीन चार पांचे साथा नो दस दस गिंटों के अंदर अंदर ठीक है लेस देन हाफ डे के अंदर अंदर प्राइस दुबारा फाइटाउजन सिक्स अंडर एटी डॉलर तक डंप हुआ और दुबारा से अभ कि मैंन फैक्टरी होता कि आप लोगों से बीटी से लेन ही होते हैं ठीक है और आप ही होते हैं अभी के लिए मैं आपको यह खेर हूं कि गडियंगा अगर यहां से दंप होता है तो यह देखें कितना अच्छ पूनुए इस यह आज जो पहले यह पता होना पांब कर दिया क ताकि आपको क्लियरली नजर आ सके कि शोटम में क्या चल रहा है मैं सिर्फ एक ही स्पोर्ट लाइन खेंचूंगा आपको समझ आ जाएगी क्योंकि टेक्निकल अनालसिस में आपको सबसे पहले यह पता होना चाहिए आप करने क्या जा रहा हो ऐसा नहीं कि चार्ड पे आपने सब्सक्राइब करते हैं यहां से उपर जा सकती है ठीक है तो बीटी सी की जो प्राइस है वो 5229 डालर तक डंप वो सकती है यहां पर प्रीविस री अच्छा स्पोर्ट रहा है आप देखें कितने गेंटे मार्के ने इस स्पोर्ट लाइन को स्पोर्ट किया है पीछे भी अगर जाए तो यह अच्छा स्पोर्ट लेवल है तो यह हमें इंडिकेशन देते हैं कि यहां से उपर मार्केट जाते हैं कि दम स्प्रिंग की तरह उचलती है और सेवन थाजन डॉलर को टच करने की कुशिश करते हैं जो कि करेंट एक वीक डिस डिस्टेंट लेवल है राइट तो आपको इन लेवल्स को जहन में रखना है और अभी मार्केट में बहुत चाहिए इतनी चीप राइसे यह कब बाइक करना है जब 3000 पर आप कह रहे थे 1000 पर जाएगा जब यह वन थाजन पर चला गया आपने कहने 500 पर जाएगा क्योंकि मार्केट में अग्टिविटी तभी आती है जब मार्केट में दिखें एक्टिविटी आती है तब ही नेक्ट करता है जैसे बीटी सी 3800 डॉलर पर डंप हुआ कितनी जल्दी रिकावर होके फाइब 4800 डॉलर पर चला गया ता कितनी ज्यादा बाइंग बैक हुई थी अब यह भी तो देखो मन्त में 60 परसंट डाउन हैं प्राइस इस अभी तो फिलहार रिकावर हो गया 80 90 परसंट पर लेकिन यह है कि अभी भी चीफ प्राइस है श्क्सवाजन डॉलर पर अभी मार्केट स्टेबल हो रही है आपने आपको पांचे मन्थ आगे लेकर जाओ आप अगर यह 12000 डॉलर पर भी कम असकम बीटी सी चला जाता है जो आपको भी पता है कि बीटी सी जा सकता है तो यहां से 100% प्रॉफिट हो सकता है ठीक है तो आप मार्केट में इन लेवर्स को लाजमी जहन में रखा करें अब देखते हैं कि ओल्ड को मार्केट में फिलहाल क्या चल रहा है मेरी आप लोगों के लिए क्या डवाइस है क्या करना चाहिए आप लोगों को इस टाइम पर द को देख लेता हूं अभी दुपहर को यह 64% सम्थिंग उपर थी परसंटेज अभी 65% हो चुकिया कोई मार्केट कैप के डैटा के हिसाब से तो इसका मतलब है कि ओल्ड को जो अभी थोड़े से और ज्यादा डंपिंग कंडिशन में जा सकते हैं क्योंकर बिटकोई की डॉम अभी के लिए सेफ जून 185 बिलियन डॉलर है उससे उपर अगर यह चला जाता है तो फिर बीटी सी और ज्यादा बुलिश होगा और अगर यह नीचे जाता है तो बीटी सी भी बिरिश और ओल्ड कोई भी बिरिश हो सकते हैं बैक तुदा पॉइंट वर ओल्ड कोई जो है 30-40% अब अगर मैं अब भी देखू ना कि क्या बाइनस पे टॉफ फाइव कोईंस कौन कौन से हैं बी सीटी कोई एक गेंटे की कैंडल में अच्छा खासा परसंट प्रॉफिट देक गया 20-25 परसंट तक प्रॉफिट ठीक है और भी बहुत सारी एक्जम्पल्स हैं ब्लू परसंट 60% तो एक आम सी बात है जैसे ही पंप होता है उससे एक्जट कर लें बीटी सी में आजाएं लेकिन लोस पर आप करेंगे तो डेफिनिटी अभी तो लोस बर्दाश कर लेंगे लेकिन एक या दो मन्त के बार या दो तीन वीक के बाद बीट अगर ओल्ड कों जहां पर रिकावरी की तरफ आते हैं जो के ज्यादा तर चांसे यह के एक दो वीक लगेंगे अभी रिकावरी होने में तो फिर आप कहेंगे काश मैं सेल ना करता यह अभी 20% 30% 60% उपर चला गया है मैं अभी सेल कर देता फिर आप अपने आपको को सेंगे जी मैं जहां से बाई पर नीचे है को अगर वह 35 भी चला जाता तो यह डेफिनेटली कोई आपको रिस्क लेना चाहिए और यह 35 आज है तो कल यह 60% उपर चला जाए और आपको बजाए नुकसान होने में वह प्रॉफिट हो जाए आपके देखते देखते यह वीडियो देखते देखते हो सकता जो कर जाए आपको प्रॉफिट दे जाए तो पंप आज चल रहे हैं वन बाइवन को लेकर और मुझे पता है यह ऐसा क्यों होगा करता है जब देखते ना सारे को वन बाइवन पंप हो रहे हैं वहां से पैसे निकालते हैं ट्रेटर उस को इन में डालते हैं जहां जो कि अ करने के लिए ठीक है आपको वीडियो काफी जादे इंफॉर्मेटिव लगी होगा अगर आपको लगता है आपको वन परसंट भी नौलिज मिले तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत बूलेगा अपना ख्यार रखेगा हैपी ट्रेडिंग टेक एर